Hello guys, आपका अपने channel tasty and delicious food by Jyoti में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, गर्मियाँ शुरू हो गई हैं और मार्केट में कच्ची कैरी आनी शुरू हो गई हैं। तो आज हम कच्ची कैरी से बना रहे हैं Kairi ki Launji. तो ये हमने ये दो कैरी ली हैं, इसे धो लिया है और बारीक बारीक टुकड़े इसके इस तरह से काट लिए हैं। फ्रेंड्स, इस रेसिपी में आप इसकी गुठली भी डाल सकते हैं, लेकिन हम इसे बिना गुठली के ही बना रहे हैं। वैसे अगर आप गुठली डालेंगे तो भी इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होगा और गुठली को भी आप उसका अच्छे से रस इसमें निकल के डाल सकते हैं। जैसे जैसे ये बनेगी तो उसका टेस्ट इसमें आ जाएगा। तो अब हमने कढ़ाई में सरसों का तेल लिया है, उसमें जीरा तड़कने देंगे। फ्रेंड्स, कैरी की जो भी आप रेसिपी बनाएं तो उसमें सरसों का तेल ही यूज़ करें, उसी से उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब हमें इसे तेल में अच्छे से भूनना है, ये देखिए, और कुछ सूखे मसाले डालने हैं। तो हमने हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, नमक और काला नमक हमने इसमें ले लिया है। अब इन सबको अच्छे से डालकर मसाले में मिक्स कर देना है और ये कैरियों पे अच्छे से लिपट जाएगा मसाला, तब तक हमें अच्छे से इसे भूनना है। एक से दो मिनट भूनने के बाद हमें इसे ढककर पकाना है। तो ये देखिए, हम इसे ढक देंगे और पाँच से सात मिनट के बाद फिर से देखेंगे तो कैरी हमारी पूरी गल चुकी है। ये देखिए, अब हम इसे लौंजी के रूप में बना रहे हैं और ये इंस्टेंट बनकर तैयार होगा, खट्टी मीठी होगी। तो इसके लिए हमें इसमें गुड़ डालना है। तो गुड़ की क्वांटिटी हमने ली है, जो, जो हमारे गुड़ की डली आती है तो एक डली को हमने फोड़ लिया है, मतलब दो चम्मच के बराबर। आप अगर ज़्यादा मात्रा में बना रहे हैं तो उस हिसाब से गुड़ की क्वांटिटी ज़्यादा या कम बना रहे हैं तो उस हिसाब से ज़्यादा या कम कर सकते हैं। गुड़ को अच्छे से इसमें डालकर पिघला लेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये देखिए, लौंजी हमारी बनकर बिल्कुल तैयार है। बस इसको जब हम इसमें मिक्स करेंगे उसके बाद आधा मिनट और पकाना है तो हमारी लौंजी बनकर बिल्कुल तैयार है। इस Kairi ki Launji को आप स्टोर करके भी रख सकते हैं और पूरी पराठे के साथ ये बहुत स्वादिष्ट लगती है। और बनाइए और तुरंत खाइए, इसे कोई आपको रख कर इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको रेसिपी? फिर से मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। Okay, bye bye friends.